नमस्कार। दी Public India में आपका हार्दिक स्वागत है। आज जो पाँचवें चरण का चुनाव हो रहा है और जो फीलर्स मुझे मिल रहे हैं, हर क्षेत्र से फीलर्स मिल रहे हैं, मुझे लग रहा है कि मैंने अपनी जवानी दोबारा देख ली। जब मेरे जीवन में, जब मैं एमबीए कर रहा था इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से, उस समय देश के अंदर आपातकाल लगा हुआ था। इंदिरा जी ने आपातकाल लगाया था। देश की जनता के ऊपर दमन चल रहा था। देश की जनता शांत थी। हम लोग अपने दोस्त लोग अगर इमरजेंसी की बुराई भी करते थे तो आके पुलिस वाले पूछते थे जो खुफिया विभाग के थे कि भाई आप ये सत्ता के खिलाफ इमरजेंसी के टाइम में आप लोग ऐसी बात करने की हिम्मत कैसे कर रहे हैं। बहुत सारे मेरी जान पहचान के लोग जेल गए थे। भगवान का कुछ ऐसा अपना इरादा था, उनकी इच्छा थी कि मैं जेल नहीं गया, लेकिन काम मैंने ऐसे ही किए थे कि मैं जेल जाता। खैर, उसके बाद मैंने देखा कि जब चुनाव डिक्लेयर किए इंदिरा, इंदिरा जी ने, और इंदिरा जी ने कभी सोचा नहीं था, उनकी कल्पना नहीं रही होगी कि इस प्रकार का परिणाम आएगा। जब मैं भोपाल में पहली मेरी नौकरी लगी तो उस समय 1976 में नौकरी लगी और उसके बाद ये इलेक्शन हुआ 1977 का। उस समय जनता पार्टी के बहुत बड़े-बड़े नेता भोपाल के अंदर आए। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा कांग्रेस के टिकट पे लड़ रहे थे, जो हमारे सम्मानित राष्ट्रपति थे और बहुत बढ़िया व्यक्ति थे, उनका व्यक्तित्व बहुत अच्छा था। और उनके खिलाफ एक नेता भोपाल के लोकल थे, नाम मुझे याद नहीं आ रहा, मोहम्मद आरिफ था शायद। और जब जनता पार्टी के लोग वहाँ मीटिंग करते थे तो जनता की भीड़ उमड़ती थी। मैं भी गया मीटिंग को देखने, इतनी भीड़ थी कि अनकंट्रोलेबल थी। जनता पार्टी के लोग चादर फैलाते थे। आज का जमाना नहीं था कि लोग पैसा डाले, लोग बीच में टकार लें। मैं ये बात कर रहा हूँ पचास साल पहले की लोगों में ईमानदारी थी। मेरी जेब में भी जितने पैसे थे मैंने सारे के सारे उस चादर में डाल दिए और हजारों लोगों ने डाले, नोट से चादर भर गई। लोगों के अंदर जो दबाई गई फीलिंग थी, जो इमरजेंसी के पीरियड में लगाई गई थी, उसका प्रतिकार लोगों ने इलेक्शन डिक्लेयर होने के बाद किया। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा की भी एक मीटिंग हुई भोपाल के अंदर, मैं उस मीटिंग को देखने गया। हार्डली पाँच हजार आदमी था। मुझे लगा कि भाई ये डॉक्टर दयाल, शंकर दयाल शर्मा जैसा व्यक्तित्व पाँच हजार और उधर लाखों की भीड़। तो मैं जब मेरे एक रिश्तेदार थे जिनके घर में रुकता था, वरिष्ठ अधिकारी थे प्रशासनिक सेवा के भोपाल के, मैंने उन्हें जाके बताया। मैंने कहा साहब वहाँ तो शंकर दयाल शर्मा इलेक्शन हार रहे हैं, प्रशासनिक अधिकारी थे, बड़े संभ्रांत और इज्जतदार व्यक्ति हैं और मेरे जीवन में उनका बड़ा प्रभाव है। उन्होंने कहा कि ये हो ही नहीं सकता, शंकर दयाल शर्मा इलेक्शन हार ही नहीं रहा।
कहाँ एक छोटे से कार्यकर्ता और कहाँ डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा, और वहाँ की जो गणित थी, एक तरफ़ हिंदू वोट 80 परसेंट और 20 परसेंट मुसलमान वोट जीतने की कोई सम... और आरिफ जीते, जनता पार्टी का कैंडिडेट जीता क्योंकि जनता चुनाव लड़ रही थी। और ये चीज़ें हर पूरे हिंदुस्तान में दिखाई पड़ी। तो वो तो संचार का युग भी नहीं था उस समय, तो ये व्हाट्सएप भी नहीं थे, यूट्यूब भी नहीं था, टेलीविज़न भी नहीं थे, लेकिन कानों कान लोगों में खबर पहुँची और पूरे उत्तर भारत से इंदिरा जी का इमरजेंसी के प्रतिकार में लोगों ने विरोध किया और इलेक्शन उन्हें हरा दिया। ये जो पाँचवें फ़ेज़ का इलेक्शन हो रहा है, इससे जो मुझे फीडबैक मिल रहा है उससे लगता है कि जो पहले चार चरणों का चुनाव हुआ है, जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे भारतीय जनता पार्टी की स्थिति खराब होती जा रही है, विपक्षी एकजुटता बढ़ती जा रही है, जनता को यह महसूस होने लगा है। पहले जनता को शायद फेजेज में यह लगा था कि शायद एक जो बनाया गया था, माहौल बनाया गया था, एक नैरेटिव बनाया गया था कि आएँगे तो मोदी, तो लोगों का उसमें शायद कुछ प्रभाव था। लेकिन इस फ़ेज़ में तो ऐसा लग रहा है कि वो प्रभाव भी खत्म हो गया। लोगों को अब लगने लगा है कि इंडिया गठबंधन शासन में आने वाला है, सत्ता में आने वाला है, तो उनके विरोध में वोट डेल के जो सारे फैंस सिटर्स थे वो भी इंडिया अलायंस की तरफ़ आने लगे। जिस प्रकार का समन्वयन आप देख रहे हैं राहुल गांधी के बीच में, अखिलेश यादव के बीच में, तेजस्वी यादव के बीच में, अरविंद केजरीवाल के बीच में, संजय सिंह के बीच में, उद्धव ठाकरे, शरद पवार के बीच में, उसे लग रहा है कि जो पहले वोट ट्रांसफ़र नहीं होते थे, इस बार जी जान से हर बड़े नेता ने कोशिश की है कि जहाँ उनका कैंडिडेट चुनाव न लड़े, वहाँ पे जो भी कैंडिडेट इंडिया अलायंस का लड़ रहा है वो जीते, इसलिए it is a matter of survival for them. जीते तो देश के अंदर ऐसी स्थिति होगी कि कानून के हिसाब से लोगों को सजा मिलेगी, दंड मिलेगी। अगर किसी वजह से हार गए तो तो फिर किसी को भी उठा के, किसी की गवाही पे किसी को उठा के जेल में डाल दिया जाएगा और दो तीन साल सड़ेगा, उसके बाद कोर्ट निर्णय लेगी कि जो बंदी थी वो गलत थी और वो छोड़ दिया जाएगा, लेकिन उसका जीवन बर्बाद हो जाएगा। क्योंकि आपने हज़ारों केसेस हिंदुस्तान के अंदर देखे हैं जब दस दस साल जेल में लोग रहे और उसके बाद उन्हें दोषमुक्त कर दिया, लेकिन उनकी पूरी जवानी उसमें खप गई और खत्म हो गई। ये समन्वयन बहुत अच्छा, जो अपोजिशन इंटीग्रेट, जो integration of opposition unit, index of opposition unity है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया, वो ट्रांसफर्स हो गए, जागरूकता बहुत ज्यादा बढ़ गई। आपने उद्धव ठाकरे की मीटिंग देखी, उन एरियाज में जहाँ शिवसेना का नाम लेवा नहीं हुआ करता था, हज़ारों की भीड़।
जो लोग शिवसेना का नाम सुनने से भड़कते थे, वो भी उनके साथ हैं। और जो शिवसेना को है और बाला साहब ठाकरे को अपना इष्ट मानते हैं, वो भी साथ हैं। ये दोनों लोग मिल गए तो बाकी बचे लोग 25 परसेंट। तो 25 परसेंट और पचहत्तर परसेंट की लड़ाई अगर महाराष्ट्र में होती है तो भैया जीत किसकी होगी आप समझ सकते हैं। आपने देखा हमें वहाँ फूलपुर के अंदर और इलाहाबाद के अंदर, अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा तो दोबारा देखिएगा, किस प्रकार की हज़ारों की न केवल भीड़ बल्कि उसी प्रकार की जनता का उद्गार जो मैंने 1977 में भोपाल में देखा था, वो मैंने फूलपुर और इलाहाबाद में देखा। क्योंकि इलाहाबाद में मेरा पालन पोषण हुआ, सारी पढ़ाई मेरी वहीं हुई। फूलपुर को मैं बहुत अच्छी पहचानता हूँ। फाफा मऊ वगैरह में हम लोग घूमने जाया करते थे अपनी जवानी में। तो मैं देख रहा हूँ कि ये रिपीटिशन है 1977 का, ये छोटा मोटा परिवर्तन नहीं है, ये छोटा मोटा अंडर करंट नहीं है, ये सुनामी है। और इस सुनामी की आहट भारतीय जनता पार्टी को लग गई है, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं को लग गई, बल्कि भारतीय जनता पार्टी क्यों कहें, मोदी जी तो भारतीय जनता पार्टी का नाम ही नहीं लेते, वो तो मोदी जी की गारंटी कहते हैं। वो तो भारतीय जनता पार्टी को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है, आरएसएस को उन्होंने पीछे छोड़ दिया है। कल ये न कहें कि मैं जनता को मैंने पीछे छोड़ दिया, अभी कम से कम इतनी कृपा उन्होंने रखी है, जनता पे कृपा रखी है, लेकिन आरएसएस जो जिनके कंधे पे बैठ के वो आए, उनको उन्होंने कहा कि इनकी अभी आवश्यकता नहीं है, अब हम शक्तिशाली हो गए। मतलब आप रणनीति का, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट का पराभव देखिए। जिन उद्धव ठाकरे और ठाकरे साहब की वजह से महाराष्ट्र के अंदर भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ी, उसे छोड़ दिया। जिस अकाली दल की वजह से पंजाब के अंदर पैर जमाने का मौका मिला, उसे छोड़ दिया। बिहार के अंदर जिस जेडीयू की वजह से पैर जमाने का मौका मिला, उसको धता बता दी, उसके डीएनए में प्रश्न उठा दिया। वो दूसरी बात है कि बाद में जेडीयू द्वारा पलट गई। शिवसेना को भी उसी, तो बेसिकली पूरे हिंदुस्तान में जो एक परंपरा अभी तक हम देख रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी जिसके कंधे पे बैठ के सत्ता में आती है उसे धता बता देती, लेकिन ये कल्पना मैंने अपने जीवन में कभी नहीं की थी कि आरएसएस जिसने भारतीय जनता पार्टी को इस स्तर तक पहुँचाया है, मतलब भारतीय जनता पार्टी के अगर कार्यकाल में अगर आप देखें, पिछले इतिहास को देखें, भारतीय जनसंघ का इतिहास देखें, भारतीय जनता पार्टी का इतिहास देखें, तो आप खुद महसूस करेंगे जो उम्र दराज लोग हैं कि भारतीय जनता पार्टी को आगे बढ़ाने में सबसे ज्यादा योगदान ही आरएसएस का है, बजरंग दल का है, विश्व हिंदू परिषद का है, जो गांव-गांव तक प्रचार प्रसार झोला पहने लोगों ने किया। और माननीय मोदी जी ने भी यही किया है अपनी जवानी में, वो भी कार्यकर्ता थे, वो भी संघ के कार्यकर्ता थे और बहुत ज्यादा नेता जो हैं वो संघ के कार्यकर्ता रहे हैं। तो उन्होंने निष्ठा से भारतीय जनता पार्टी को, जनसंघ को बढ़ा, आगे बढ़ाने के लिए काम किया, इसमें मैं कहीं इनकार नहीं करता।
इसका मतलब इसका इंटरप्रिटेशन क्या है कि क्या आरएसएस ने यह कहा है बीजेपी से कि आप हमसे पल्ला झाड़ लीजिए क्योंकि सत्ता परिवर्तन होने वाला है और सत्ता परिवर्तन होने के बाद हमको कोई परेशानी न हो, उसके लिए कम से कम ये स्टेटमेंट नड्डा जी से दिला दीजिए, जिससे कि जब सत्ता बदलेगी तो हम कहेंगे कि भाई हमने तो वैसे ही सपोर्ट नहीं किया था, इसलिए तो वोटिंग परसेंटेज गिरा था और इसीलिए तो आप जीते हैं, तो हम पे कृपा रखिए, जो करना है आप उन लोगों पे कीजिए जिन्होंने चुनावी बॉन्ड लाए थे और जिन्होंने सारी संपदा एक राज्य में पहुँचा दी थी और बाकी राज्य, बाकी राज्यों को भिखारी बना दिया था। या तो वो एक प्रकार से आरएसएस को बचाने का प्रयास है, या बीजेपी सही मायने में, जैसे जब पहले फेजेस के इलेक्शन हुए तो माननीय मोदी जी नागपुर गए थे, आरएसएस के मुख्यालय में गए थे, आरएसएस के मुख्यालय में उन्होंने वरिष्ठ पदाधिकारियों से ये कहने की कोशिश की थी कि आरएसएस क्योंकि बहुत ज्यादा सक्रिय नहीं है, इसकी वजह से वोटिंग परसेंटेज कम हो रहा है। तो आरएसएस की मदद उन्होंने मांगने की कोशिश की थी, आरएसएस ने सुना है कि उसमें मदद करने से इनकार कर दिया था, उससे निराश हो गए थे मोदी जी और उससे शायद कुपित हो गए, क्रोधित हो गए। लेकिन ये तो अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने जैसी चीज हो गई। अगर कुपित हो भी गए तो कोप दस दिन और बचा के रखते। इलेक्शन के फेजेस, दो फेजेस होने के पहले अगर आप इस प्रकार का कोप का प्रदर्शन कर देंगे तो तो आरएसएस के कार्यकर्ता भी पूरी तरह निराश हो जाएँगे, अपमानित अपने को महसूस करेंगे और आपके चुनाव में काम नहीं करेंगे। तो बिना आरएसएस बैकग्राउंड के बीजेपी में कितने कार्यकर्ता हैं और इसकी राजनीतिक आपकी कुशलता किस मामले में है? नड्डा जी ने जो कहा उसका कोई मतलब समझ नहीं आया। अभी एक प्रकरण और हुआ, ब्रजभूषण शरण सिंह ने अपने बेटे के चुनाव प्रचार करते समय ये खुलेआम मंच से कहा, ए के शर्मा साहब मंच पे मंचासीन थे, कि उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री ए के शर्मा साहब। इसका मतलब यह है कि जो सोशल मीडिया पे ये चीज तैर रही है कि मोदी जी की इच्छा है या मोदी जी की नहीं तो अमित शाह जी की इच्छा है कि उत्तर प्रदेश से योगी जी को विदा किया जाए, क्योंकि योगी जी एक तरह तो हिंदुत्व के जो प्रतीक हैं, जितने बड़े मोदी जी उतने ही बड़े प्रतीक हो गए हैं योगी जी। और अगर योगी जी शक्तिशाली होते हैं तो अमित शाह जी का रास्ता तो बंद हो जाता है, और अमित शाह जी की भी उम्र कम है अभी राजनीतिक भाषा में कहा जाए, और योगी जी भी कम है, तो ये तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। फिर वो गुजरात लॉबी का क्या होगा? तो उसकी वजह से योगी आदित्यनाथ को नीचा दिखाकर ए के शर्मा को आगे बढ़ाकर अमित शाह अपनी गोटी फिट करना चाहते हैं।
तो ये जो चीज़ें घट रही हैं आज राजनीतिक पटल पे और जिस प्रकार का ज्वार में देख रहा हूँ, जिस प्रकार का सुनामी में देख रहा हूँ, जिस प्रकार का समन्वयन में देख रहा हूँ, जिस प्रकार की जनता की पूरी, क्योंकि आप बीजेपी की कोई मीटिंग देखें, माननीय मोदी जी की मीटिंग देखें तो वहाँ जो लोग दर्शक हैं, वो शांत बैठे मिलते हैं। उत्साह नहीं देखता, जैसे आपने 2013 में देखा 2019 में देखा, जब माननीय मोदी की मीटिंग हुआ करते थे, मोदी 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 और चेहरे पे मुखौटा मोदी जी का लगा के और सीने पे और पूरा वो लगा के लोग उत्साहित दिखते थे। आज के तारीख में वो उत्साहित नहीं दिख रहे। आज के तारीख में वो सबड्यूड हैं। उन्होंने अपनी पराजय को स्वीकार कर लिया है। और दूसरी तरफ़ जब आप कांग्रेस की कोई मीटिंग देखते हैं तो आप वहाँ देखते हैं समाजवादी पार्टी के लोग बहुतायत में हैं, लाल टोपी लगाए हुए हैं। Because they are smelling the coffee उन्हें जीत दिख रही है। देश की उस जनता को जो 10 साल से पीड़ित थी, जिसको परेशान किया गया था, वो अग्निवीर बच्चा, वो छोटे नौजवान, वो बच्चे जिनको नौकरियाँ नहीं मिली थी, वो मौके का इंतज़ार कर रहे थे। वो किसान जिनको तेरह महीने दिल्ली के बाहर तड़पाया गया था, फिर हरियाणा सीमा पे तड़पाया गया था, आज भी तड़पाया जा रहा है, वो उसका प्रतिकार ले रहे हैं। जैसे दिल्ली आने से सरकार ने भूतो न भविष्य ऐसा कभी नहीं हुआ, लेकिन अन्नदाता को जिस प्रकार से सत्ता, जिन्होंने सत्ता दिलाई, उन्हीं को रोका गया, उनको सताया गया। आज भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को पुलिस प्रोटेक्शन लेके गाँव में जा रहा, जाना पड़ रहा है। चलिए, पुलिस प्रोटेक्शन लेके आप गाँव में चले तो जाएँगे, मीटिंग तो आप कर लेंगे, लेकिन इलेक्शन कैसे जीतेंगे, वोट कैसे लेंगे? जहाँ हर हर पोलिंग बूथ पर तीन तीन सौ चार चार सौ किसान यूनियन के लोग बैठे होंगे पोलिंग बूथ पर अपनी, जहाँ पे पर्ची कटती है और वो अपना जहाँ से लोग वोट देने जाते हैं, वहाँ पे अगर इस प्रकार की स्थिति होगी तो आप मैनिपुलेशन कैसे करेंगे? आपके कार्यकर्ताओं में उत्साह कैसे जागृत होगा? लोग घर से लोगों को लेके कैसे आएँगे? और जब वोटर इतना साइलेंट है, जो वोटर जिसने भारतीय जनता पार्टी को न कभी वोट दिया है न देना चाहता है, वो अभी तक बोलने की हिम्मत नहीं कर रहा था, लेकिन अगर आप देखें आज की तारीख में वो बोल रहा है, खुल के बोल रहा है, उत्साह से बोल रहा है, क्योंकि उसे जीत नज़र आ रही। अगर जनता को यह महसूस हो गया होता कि भारतीय जनता पार्टी जीत रही है, मोदी जी जीत रहे हैं, वो बोलती नहीं, क्योंकि उन्होंने उस प्रकार की सरकार का रूप देखा है जहाँ जो अगेंस्ट बोलता है उसको जेल भेज दिया जाता है, उसको दंड दिया जाता है, उसके घर बुलडोजर से तोड़ दिए जाते हैं।
इसलिए लोग बोलते नहीं थे। लेकिन अब जब चुनाव हो गए और लोगों को लगा कि इंडिया गठबंधन जीत रहा है तो इंडिया गठबंधन जीतेगा तो उसके बाद तो जो काम आज भारतीय जनता पार्टी कर रही है, हो सकता है वो करे, करना नहीं चाहिए। लोकतंत्र और संविधान के अनुसार काम करना चाहिए, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किया है, वो बिल्कुल निरीह लोगों को, निर्दोष लोगों को गवाही के आधार पर बिना डॉक्यूमेंटल सर्कमस्टेंशियल प्रूफ के उन्होंने जेल के अंदर भेजा। नहीं करना चाहिए, करें ना करें, अगर करेंगे तो फिर हम उसका विरोध करेंगे, ना करें हम तो हमारी तो ये इच्छा है। हमारी तो केवल उनसे ये इच्छा है कि फार्मर्स को एमएसपी की गारंटी दे दें, अग्निवीर योजना को वापस कर लें, अडानी जी की जितनी भी संपत्तियाँ जो सरकारी संपत्तियाँ उनको सौंपी गई हैं उनको नेशनलाइज कर लें, हर महिला को एक लाख रुपए दे दें, हर बच्चे को एक लाख रुपए का स्टाइपेंड दे दें, बच्चों को इंडस्ट्री में लगा के उनको इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग दिलाए, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दिलवाए, हर बच्चे के घर में कम, कम से कम इतना पैसा है कि वो अपने परिवार को अच्छी तरह से चला सके, देश के अंदर मेला न्यूट्रिशन कम हो, हमारे देश में जो हंगर इंडेक्स में हम बढ़ते चले जा रहे हैं वो न हो, हमारे देश में जिस प्रकार से लोन बढ़ता चला जा रहा है और उसके रिपेमेंट करने के लिए हम नए नए लोन लिए चले जा रहे हैं वैसा न हो, उस दिशा में काम किया जाए और इंडिया गठबंधन ने जो जो देश के साथ जनता के साथ वादे किए हैं उसको पूरा किया जाए, उस प्रकार की स्थिति न पैदा हो जैसे 2013 से लेकर 19 तक जुमलेबाजी देश के अंदर हुई है। जिस प्रकार देश के सामाजिक हर वर्ग को परेशान किया गया है। आपने देखा रायबरेली के अंदर जो करणी सेना के अध्यक्ष हैं वो जाके वहाँ राजपूतों को पानी हाथ, गंगा जल हाथ में लेके कसम खिलवा रहे हैं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं देंगे। राजपूत वो समाज है जिसने भारतीय जनता पार्टी को खड़ा किया। अगर यादव लोग और मुसलमान समाजवादी पार्टी का साथ छोड़ दें, इंडिया गठबंधन का साथ छोड़ दें, अगर जाटव और दलित लोग बहन मायावती का साथ छोड़ दें और वोकलिंगा जो है वो एच डी देवेगौड़ा साहब का साथ छोड़ दें, तो परिणाम की कल्पना आप कर सकते हैं। उसी प्रकार से अगर राजपूत लोग इतनी बुरी तरह से परेशान हैं, उनका अपमान हुआ है, उनकी महिलाओं का अपमान हुआ है, छत्राणियों का गुजरात के अंदर अपमान हुआ है, उसके बाद अगर वो आपका सोलिड वोट बैंक इधर से उधर चला जाता है तो परिणाम क्या होगा इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि पांचवें फेज में आते आते भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं और माननीय मोदी जी के जो चेहरे के भाव हैं उसको देख के अगर आप उसकी एनालिसिस करें, फेस रीडिंग करें, बॉडी लैंग्वेज को देखें, उनके कंधे झुक गए। राहुल गांधी, अखिलेश यादव की वार्ता को देखें, उनके भाषणों को देखें, लगता है उनके अंदर उत्साह भरा हुआ है, क्योंकि उन्हें जनता से टॉनिक मिल रहा है, उन्हें वोटर से टॉनिक मिल रहा है और ये टॉनिक उन्हें बल दे रहा है।
ये लड़ाई जो है ये कांग्रेस नहीं लड़ रही है, सपा नहीं लड़ रही है, आरजेडी नहीं लड़ रही है, ये लड़ाई जो है ये जनता लड़ रही है। जनता ने जैसे 1977 में मेरी जवानी के समय लड़ा था, वैसे ही यह मेरे बुढ़ापे के समय लड़ रही है, लड़ रही है। और मुझे ऐसा लगता है कि जो कल्पना मैं करना चाहता हूं, एक प्यारा हिंदुस्तान बने जिसमें हिंदू मुसलमान ना हो, कपड़े से कोई ना पहचाना जाए, कब्रिस्तान शमशान की लड़ाई ना हो, उस प्रकार से का देश बनाने के लिए, प्यार मोहब्बत का देश बनाने के लिए, सर्वे भवन्तु सुखने सर्वे संतु निरामया वाला देश बनाने के लिए जिस प्रकार की सरकार जनता को चुननी चाहिए, जनता वो सरकार चुन रही है, ये सुनामी है। और उसके बाद जो लोग ये गलतफहमी में बैठे हुए हैं कि आएंगे तो मोदी ही, उनको निराशा होगी, लेकिन हम उनके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे, हम उनसे मजाक नहीं करेंगे, हम उन्हें चिढ़ाएंगे नहीं, हम उनको परेशान नहीं करेंगे। हालांकि 10 साल हमारा बहुत अपमान हुआ है, हमें बहुत धमकियां दी गई हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि हम संविधान और लोकतंत्र में बिलीव करते हैं। वो हमारे देश के नागरिक हैं, उनको भी जीने का अधिकार है, इस देश में रहने का अधिकार है। उन्होंने क्योंकि देश के लिए वो शपथ लेंगे, किसी को टुकड़े टुकड़े गैंग नहीं कहेंगे, किसी को हिंदू विरोधी नहीं कहेंगे, किसी को देश विरोधी नहीं कहेंगे, सिखों को खालिस्तानी नहीं कहेंगे, किसानों को नकली किसान नहीं कहेंगे, उनको दूसरे देश में पलने वाले लोग नहीं कहेंगे। अगर वो ये वादा करेंगे तो हम मिलजुल के प्यार मोहब्बत का एक देश बनाएंगे। 142 करोड़ लोग मिलजुल के रहेंगे और इस प्रकार का धर्म और जाति के आधार पे, लेकिन हाँ, प्रज्वल रेवन्ना जैसे लोगों को दंड मिलेगा। जिन लोगों ने नारियों पर आपने सुना होगा, मणिपुर के अंदर फिर एक वृद्ध की खुलेआम हत्या कर दी गई। जो लोग कहते हैं हमने न्याय व्यवस्था को और कानून व्यवस्था को सुधारा है, उनको ये समझना चाहिए आज एक साल से ज्यादा हो गया मणिपुर में आग खत्म नहीं हुई है और उसके बावजूद आज भी हत्याएं हो रही हैं। और उसके बाद कहा जाता है कि देखिए अब पत्थर चलने बंद हो गए। अरे पत्थर चलने तो महाराज बंद हो गए, जिनको आप इशारा करते हैं जिधर, यहाँ तो गोलियां चल रही हैं, यहाँ तो एक प्रदेश जल रहा है, एक प्रदेश के दो समुदाय आपस में भिड़े हुए हैं, एक दूसरे को मरने मारने पर उतारू हैं और आप कह रहे हैं हमने देश की कानून व्यवस्था जो है वो सुधार दी है। तो कृपा करके आत्मावलोकन करें, अपने अंदर झांकें, अपने गिरेबान में झांकें और देश की जनता का साधुवाद करना चाहता हूं। पांचवें चरण में जो मैंने देखा है उसके हिसाब से एक प्यारा हिंदुस्तान बनने वाला है, वही हिंदुस्तान बनने वाला है जो महात्मा गांधी ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, सरदार पटेल ने, अब्दुल कलाम आजाद ने, चंद्रशेखर आजाद ने, भगत सिंह ने, अशफाकुल्ला खान ने जिसकी कल्पना की थी, वैसा ही प्यारा हिंदुस्तान बनेगा। ये गोडसे का हिंदुस्तान नहीं बनेगा। यहाँ नफरत नहीं होगी, यहाँ एक दूसरे के प्रति घृणा नहीं होगी, प्यार मोहब्बत होगा। नमस्कार, धन्यवाद और आभार।